हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel physics ki atma पर। यहाँ पर जो अभी हाल में आपका कक्षा नवी वार्षिक परीक्षा का जो पेपर हुआ है उसका सॉल्यूशन हम यहाँ पर उपलब्ध आपको करवाने वाले हैं। तो आप अपने आंसर यहाँ से मिला सकते हैं। आपको यहाँ पर मिलेंगे 101% सटीक उत्तर के साथ। हम आपको अभी तक जितने भी पेपर हुए हैं सबके सॉल्यूशन हमने आपको प्रोवाइड करवाए हैं और ये आपका आखिरी पेपर है। इसके बाद आपके आपको फिर कंटिन्यू हमारे चैनल physics ki atma पर आपको स्टडी करवाई जाएगी, जिसमें आप सभी सब्जेक्ट के नोट्स भी हमारे साथ साथ बना सकते हैं। तो आइए हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर सही विकल्प से। तो आप अपने आंसर मिला सकते हैं। पहला यहाँ पर सही विकल्प देखिए आप, सही विकल्प है निम्न में कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है। तो बच्चों कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है? तो यहाँ पर जो भौतिक परिवर्तन नहीं है तो पहले का आप देखना, जो लोहे में जंग लगना होता है ये रासायनिक परिवर्तन होता है ना। तो यहाँ पर नहीं है तो रासायनिक परिवर्तन वाला आपको लगाना है कि ये लोहे में जंग लगना एक भौतिक परिवर्तन नहीं है, ठीक है, क्योंकि बर्फ़ का पिघलना भौतिक होता है, मोम का पिघलना भौतिक होता है, जल का उबलकर वाष्प बनना ये भी भौतिक होता है। फिर मैग्नीशियम परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो मैग्नीशियम जो धातु होती है वो आती है बारह नंबर पर। और आपने एक नियम पढ़ा होगा, नियम पढ़ा होगा आपने दो आठ आठ का, लेकिन यहाँ पर दो आठ दो पे खत्म हो रहा है, यानी कि दो आठ दस और दो बारह, यानी कि इस प्रकार का आपको चेक करना है। तो ये बा वाला आंसर आएगा आपका। ओके, ये नियम यदि याद है आप तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप आसानी से निकाल सकते हैं। फिर दो अस्थियाँ आपस में जुड़ी होती हैं तो उसको टेंडन कहते हैं। क्या कहते हैं? टेंडन। जब दो अस्थियाँ हड्डियाँ जब आपस में जुड़ती है उसको टेंडन कहा जाता है। ओके बच्चों, अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए आप। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए। तो क्वेश्चन नंबर चार जो आपका वेग का हमको यहाँ पर मात्रक बताना है। तो वेग का जो मात्रक होगा आपका मीटर सेकेंड इनवर्स। क्या रहेगा आपका? मीटर सेकेंड इनवर्स। सिंपल सा क्वेश्चन था। कार्य करने की दर को क्या कहा जाता है? तो इसमें शक्ति कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? कार्य करने की दर को शक्ति कहा जाएगा। उसके बाद है निम्न में से रबी की फसल कौन सी है? तो बच्चों हमने एक ट्रिक आपको बताया था रबी की फसल के लिए। रबी में दो वर्ड होते हैं, तो आप याद रखें गेहूँ और चना। गेहूँ और जो चना होता है इनमें भी दो दो वर्ड होते हैं, ठीक है। वैसे यदि खरीफ पूछते तो खरीफ, खरीफ जो फसल होती है इस बड़ा वर्ड है रबी के मुकाबले, तो इसमें आपको सोयाबीन याद रखना है। तो अभी हाल फिलहाल यहाँ पे रबी की फसल पूछी गई है, तो आपका राइट जो आंसर रहेगा वो गेहूँ रहेगा। क्या रहेगा? गेहूँ। बाकी यहाँ पर ये धान और सोयाबीन मक्का ये सब क्या है? खरीफ की फसल है, तो आपका राइट आंसर गेहूँ हो जाएगा। ओके, अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर चार आ गया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, पहले क्वेश्चन नंबर चार मिला लें, आप जोड़ी मिला लें, ठीक है। फिर मैं आपको रिक्त स्थान और सत्य असत्य एक शब्द सब मैं आपको करवाने वाला हूँ।
तो इससे आप टेंशन ना लें, पहले चौथा क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर, इसमें फोर्थ आ गया पहले। देखो कार्बन डाइऑक्साइड की बात की जाती है तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है? शुष्क बर्फ होती है। क्या आंसर है इसका? शुष्क बर्फ। फिर ब्रोमीन का नाम सुना होगा तो ब्रोमीन क्या होती है? एक आधातु है, तो इसका राइट आंसर आप मिलाएंगे आधातु के साथ। एक अश्व शक्ति कितनी होती है? सात सौ छियालीस वाट। कितना होता है? सात सौ छियालीस। और दाब जो होता है ये होता है आपका प्रणोद। क्या होगा दाब का? प्रणोद। उसके बाद अगला है आपका ध्वनि की, ध्वनि तीव्रता का मात्रक। तो ध्वनि को जब हम नापते हैं तो वो नापते हैं डेसिबल में। किसमें नापते हैं? डेसिबल में। फिर कड़कनाथ, तो ये कड़कनाथ तो सिंपल सा मुर्गा की एक प्रजाति का नाम है, ठीक है, नस्ल है मुर्गे की। तो देखो सिंपल सी जोड़ी थी यहाँ पर, आपने मिला ली होगी सही से। अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। ओके, हमने आपको हमारे चैनल पर मोबाइल नंबर भी उपलब्ध करवाए हैं, वहाँ से भी आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। कोई समस्या आपको आती है किसी भी टॉपिक संबंधित तो आप वहाँ पे कॉल करके या व्हाट्सएप पे भी आप आ, समाधान प्राप्त कर सकते हैं। आ, अगला क्वेश्चन है आपका, एक शब्द में उत्तर देना आपको यहाँ पर, जल का क्वथनांक, ठीक है, जल का क्वथनांक। अब ये क्वेश्चन नंबर पाँच आ गया है तो थोड़ा सा नंबरिंग ऊपर नीचे हुई है, पर बाकी सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर करवाने वाला हूँ। तो पहले एक शब्द देख लिए, जल का क्वथनांक बिंदु लिखिए। तो जल का क्वथनांक बिंदु अपने को डिग्री सेल्सियस, मतलब जल कब उबलता है, कितने डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, तो 100 डिग्री सेल्सियस। क्या जाएगा इसका आंसर? 100 डिग्री सेल्सियस। तत्व को परिभाषित कीजिए। तो देखो तत्व क्या होता है, मैं यहाँ पर बोल देता हूँ, आप सुन लेना। एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना पदार्थ तत्व कहलाता है। जैसे मैं उदाहरण की बात करूँ तत्व की, जैसे आपका हाइड्रोजन तत्व है, हीलियम तत्व है, लिथियम तत्व, ये सारे क्या होते हैं, ये तत्व होते हैं। एक ही प्रकार की चीज़ है हाइड्रोजन में, या हीलियम की बात करें या सोडियम की बात करें, तो ये एक ही प्रकार के पदार्थ से, एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर जो बना होता है उसको हम तत्व कह देंगे। फिर त्वरण का एसआई मात्रक, तो त्वरण जो होता है उसका एसआई मात्रक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको क्लीन करके। तत्व का, त्वरण का एसआई मात्रक होता है मीटर पर सेकेंड इनवर्स। ओके, इसको आप चाहो तो हिंदी में लिख सकते हैं मीटर प्रति second inverse. Okay, square, sorry ये स्क्वायर होता है। फिर अगला है गुरुत्वीय त्वरण का मान। तो गुरुत्वीय त्वरण का मान भी मैं सिंपल बताता हूँ आपको कितना होता है, 9.8। कितना होता है? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, ये होता है, स्क्वायर लगा लेना यहाँ पर, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ऊर्जा को परिभाषित करना है तो देखो सिंपल सा क्वेश्चन था, तो इसमें आपको लिखना था कार्य करने की क्षमता। जो कार्य करने की क्षमता होती है हम उसको ऊर्जा कहेंगे। ओके, फिर अगला है सामान्य मनुष्य की श्रव्यता परास होती है। तो देखो यहाँ पर श्रव्यता पूछी गई, मतलब मनुष्य कितनी ध्वनि तक सुन सकता है, तो इसका आंसर मैं यहाँ लिख देता हूँ बीस हर्ट्ज से, बीस हर्ट्ज से कितनी सुन सकता है, बीस हजार।
कितना? बीस हज़ार हर्ट्ज तक। ओके, इसका आंसर क्या रहेगा? बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक। ओके, इतनी श्रव्यता परास होती है मनुष्य की, इतनी सुन सकता है। फिर हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए अब क्वेश्चन नंबर आपका क्या आता है अगला, रिक्त स्थान। ओके, तो अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू आ गया। तो मैंने बोला था ऊपर नीचे क्वेश्चन हो गए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, आपको केवल आंसर से मतलब होना चाहिए, आपका आंसर मिलाता जाइए। फिर बर्फ का गलनांक, तो बच्चों बर्फ का जो गलनांक होता है तो ये होता है आपका कितना होता है, केल्विन में लिखना है, तो दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन। ओके, यदि सेल्सियस में पूछते हैं तो यहाँ पर हम जीरो डिग्री सेल्सियस लिखते हैं। ओके, सिंपल सा क्वेश्चन था। कोलाइडी विलयन कौन सा प्रभाव दर्शाता है? तो बच्चों कोलाइडी विलयन जो होते हैं वो टिंडल प्रभाव। कौन सा प्रभाव? टिंडल प्रभाव। यदि यहाँ पर वो पूछते गति तो ब्राउनी गति आता है, लेकिन प्रभाव पूछा गया है, तो कोलाइडी विलयन जो होते हैं वो टिंडल प्रभाव को दर्शाते हैं। फिर यहाँ पर परमाणु त्रिज्या को किसमें नापते हैं? तो बच्चों ये एंग्रेस्टान, ए की पावर ये डोट नोट लगा रहा हूँ तो ये एंग्रेस्टान बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? एंग्रेस्टान, या इसको नैनोमीटर में भी नाप सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसको लिख देता हूँ, आप सिंपल से मिला लेना, एंग्रेस्ट्रॉम। ओके, एंग्रेस्ट्रॉम, या तो आप एंगस्ट्रॉम लिखा होगा आपने, या आपने ऐसा ए नोट लगा दिया होगा तो ये भी एंगस्ट्रॉम होता है, या आपने नैनोमीटर क्या लिख दिया होगा, नैनो, नैनोमीटर में भी हम इसको परमाणु त्रिज्या को नापते हैं। ठीक है, सारे आंसर आपके सही माने जाएंगे। ओके, फिर है आपका परमाणु में उदासीन कण कौन होता है? तो देखो परमाणु जो होता है उसमें तीन कण होते हैं, एक आपका इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है और नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। बट आपको पता है प्रोटॉन में प्लस चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पर माइनस। तो उनने पूछा परमाणु में उदासीन कण कौन होता है, तो न्यूट्रॉन। इसका आंसर क्या आएगा? न्यूट्रॉन। क्या आएगा यहाँ पर? न्यूट्रॉन आएगा। फिर बात की जाती है अगला क्वेश्चन की पौधों में गैसों का आदान प्रदान। तो बच्चों गैसों का जो आदान प्रदान होता है ये पेड़ पौधों के जो पत्ते होते हैं उसमें रंध्र होते हैं। क्या होते हैं? रंध्र। तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा रंध्र। ठीक है, रंध्र के द्वारा, तो रंध्र आपका राइट आंसर रहेगा। फिर बात करते हैं हम ध्वनि, ध्वनि में संचरित नहीं होती। ध्वनि कहाँ पर संचरित नहीं होती, ध्वनि कहाँ पर गति नहीं कर सकती, तो निर्वात में। कहाँ नहीं कर सकती? निर्वात। निर्वात मतलब बिना वायु की जगह। ओके, तो इसका राइट आंसर रहेगा निर्वात। ओके, लिख लिया होगा आपने। फिर हम बात करें यहाँ पर सत्य असत्य की बात कर लेते हैं। तो सत्य असत्य देखिए आप, पहला है यहाँ पर मिश्रण का गलनांक निश्चित होता है। तो बेटा मिश्रण जो होता है इसका गलनांक और क्वथनांक कुछ भी निश्चित नहीं होता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे पदार्थ मिले होते हैं, तो इसमें आप निश्चित नहीं कह सकते हैं। फिर लोहे में जंग लगना भौतिक परिवर्तन है, तो अभी हमने सही विकल्प में दिया था इसको कि रासायनिक परिवर्तन होता है, इसलिए ये भी क्या आएगा आपका असत्य आएगा। फिर ओडोमीटर वाहन की दूरी मापता है, तो हाँ ओडोमीटर जो होता है ये वाहन की दूरी को नापने वाला नापता है, वो लगा रहता है इस टाइप का, आपने देखा होगा गोल गोल जिसमें नंबरिंग लिखी रहती है और उसमें दूरी नंबरिंग चलती रहती है, जैसे जैसे वाहन चलता है आपका मोटरसाइकिल में आपने देखा होगा या कार में। ठीक है, आ, फिर बात करते हैं दाब का एसआई मात्रक पास्कल है, तो बच्चों पास्कल ही है दाब का एसआई मात्रक, तो ये सत्य है आपका।
एक किलोवाट जो होता है एक यूनिट के बराबर होता है, तो ये भी सत्य है आपका। फिर अगला क्वेश्चन थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा तो अपन इसको कट करके थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए साहिवाल, जो साहिवाल होती है गाय की विदेशी नस्ल है, तो बच्चों इसमें लगाना असत्य, क्योंकि गाय की ये देसी नस्लें हैं। तो बच्चों मैंने आपको सत्य असत्य, सही विकल्प, खाली स्थान और जोड़ी और और सब चीज़ें मैंने आपको करवा दी है। अब इसके बाद यदि आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए और क्वेश्चन आंसर के सॉल्यूशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमें बता दें, ताकि हम उसके भी आपको सॉल्यूशन उपलब्ध करा सके। और बच्चों आप हमारे YouTube channel physics ki atma पर आकर, जैसे आप कक्षा नौवीं आपकी कंप्लीट होती है, वैसे कक्षा दसवीं के वहाँ पर सभी सब्जेक्ट के आपको सॉल्यूशन उपलब्ध होने वाले हैं और उपलब्ध कराए जा रहे हैं। तो आप वहाँ जाकर आप आराम से नोट्स बना सकते हैं, आपकी अच्छी स्टडी कर सकते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं physics ki atma YouTube channel search करें आप physics ki atma और हमारे साथ जुड़ जाइए। वहाँ पर आपको फ्री में सभी विषय पढ़ाए जाने वाले हैं। तो ठीक है बच्चों, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and thank you.